अस्सलाम वालेकुम, welcome to top Kuwait news. उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज कुवैत की अहम तरीन अपडेट्स आप लोगों के साथ शेयर की जाएंगी, इसलिए आप सबसे हमेशा की तरह रिक्वेस्ट है कि वीडियो को मुकम्मल आखिर तक देखिएगा। कुवैत में मीटिंग की गई है, उस मीटिंग में क्या फ़ैसले लिए गए हैं वो आज आप लोगों के साथ शेयर किए जाएंगे। और अगर आप में से हमारे चैनल पर कोई न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल के आइकन को प्रेस कर दीजिए। और अगर वीडियो पसंद आती है तो लाइक लाजमी कीजिएगा। तो चलिए टाइम को वेस्ट किए बगैर शुरू करते हैं कुवैत की आज की अहम तरीन खबरों का सिलसिला। आज कुवैत की पहली खबर को शामिल करते हैं कि कुवैत में जो मीटिंग्स की गई हैं उसमें कुछ अहम अपडेट्स आई हैं जो सबके लिए जाना इंतहाई ज़रूरी है। कुवैत में मीटिंग के दौरान चंद अहम फैसले लिए गए हैं। सबसे पहला फैसला ये लिया गया है कि कौमी दिन की छुट्टियां चार रोज़ के लिए होंगी, जो 25 फरवरी से लेकर अतवार 28 फरवरी तक होंगी और इसके बाद तमाम काम यकम मार्च पीर को दोबारा शुरू होंगे। इसके अलावा मीटिंग में हुकूमत की तरफ से ये भी फैसला लिया गया है कि जो कोरोना वबा की वजह से काफ़ी तादाद बढ़ने लगी है उसको नज़र में रखते हुए अब हुकूमत ने यह भी ऐलान किया है कि जो लोग पब्लिक प्लेसेस में, पार्क वगैरह में, बाज़ार या मार्केट्स वगैरह में अगर घूमते फिरते हुए उन्होंने मास्क ना पहना हुआ, उन्होंने कानून की खिलाफ वर्जी की तो, तो उनको खिलाफ वर्जी करने पर जुर्माना भरना पड़ सकता है। सेहत के ज़वाबित की खिलाफ वर्जियाँ ख़ास तौर पर फेस मास्क ना लगाने की निगरानी के लिए चंद ही अवामी मकामात पर गहरी मुहिम चलाई जाएगी। इसके अलावा रिपोर्ट में यह भी कहा गया है कि ये मुहिम हेल्थ रेगुलेशन कमेटी के साथ मिलकर होगी, जिसमें मुत्तहिद सरकारी एजेंसियां वाबस्ता होंगी। इसके अलावा अवामी एजेंसियों में मास्क ना पहनने और ज़वाबित की खिलाफ वर्जी करने वाले हर शख्स पर जुर्माना आयद करने की कानूनी हैसियत पर सरकारी एजेंसियों के माबैन राय में इख्तिलाफ़ात पाए जाते हैं। इसके अलावा इस तरह की खिलाफ वर्जियों पर जुर्माने आयद करने का इतलाक़ सेहत की एहतियाती तदाबीर और मुत्तहिद बीमारियों की रोकथाम से मुतल्लिक। इसलिए उन्होंने कहा है कि बाहर निकलते वक्त लाजमी तौर पर मास्क का इस्तेमाल किया जाए, वरना उन पर जो लोग मास्क का इस्तेमाल नहीं करेंगे उन पर भारी जुर्माना आयद किया जा सकता है। इसके अलावा आप खबर को शामिल कर लेते हैं कि कुवैत में कब्रिस्तान सुबह दस बजे से दोपहर दो बजे तक खुले जाने का सर्कल जारी कर दिया गया है। न्यूज़ कुछ इस तरह से है कि कब्रिस्तान सुबह दस बजे से दोपहर दो बजे तक लोगों के लिए खोले जाएंगे, जो इस माह की सतारह तारीख से शुरू होंगे। इसके अलावा कोरोना वायरस मर्ज़ फैलाव के पेश नज़र कब्रिस्तान को अपने प्यारों की कब्रों की ज़ियारत करने की अर्ज़ से लोगों के लिए सुबह दस बजे से दोपहर दो बजे तक खुलने की इजाज़त दे दी गई है। इसके अलावा हुकूमत की जानिब से कहा गया है कि इन हालात की वजह से जिससे मुल्क गुजर रहा है, अभी वुज़रा कौंसल की हदायत और वज़ारत सेहत की जानिब से नए कोरोना वायरस के फैलाव को महदूद करने के लिए जारी करदा सेहत की सिफारिशात पर भी अमल दरामद लाजमी तौर पर किया जाए। अब अगली खबर को शामिल कर लेते हैं कि कुवैत पहुंचने पर पीसीआर टेस्ट के अखराजात के हवाले से जो न्यूज़ आई है उसके बारे में सिविल एविएशन के डायरेक्टर जनरल के जारी करदा एक सर्कल के मुताबिक 21 जनवरी से कुवैत बैनुल अक़वामी हवाई अड्डे पर काम करने वाली तमाम हवाई कंपनियों को पीसीआर टेस्ट के अखराजात बर्दाश्त करना होंगे। इसके अलावा एयरलाइन को हदायत दी गई है कि कुवैत मुसाफिर एप्लीकेशन में इंदराज किए बगैर किसी भी मुसाफिर को कुवैत से रवाना होने वाले तैयारों में सवार होने की हरगिज़ इजाज़त नहीं दी जाएगी। सर्कल में इस बात पर भी जोर दिया गया है कि वुज़रा कौंसल के इस फैसले पर अमल पैर होना चाहिए और कुवैत आने वाले तमाम मुसाफिरों का ऐसे होटल में सात दिन के मुद्दत का क्वारंटाइन यकीनी बनाया जाए जो क्वारंटाइन के लिए एप्लीकेशन पर दर्ज होगा। शराइत पर अमल ना करने से खिलाफ वर्जी करने वाले के लिए खिलाफ कानूनी जुर्माने आयद किए जाएंगे। इस सिलसिले में एक बाखबर ज़राए ने इंकशाफ किया है कि ग्राउंड सर्विस मुहैया करने वालों ने तमाम खिदमात का क़याम और हवाई अड्डे पर निजी लेबॉर्ट्रियों के लिए जगह मुतय्यन करने का काम मुकम्मल कर लिया ताकि आने वाले तमाम मुसाफिरों की जांच पड़ताल की जा सके। इन इकदामात के एक हिस्से के तौर पर 21 फरवरी से कुवैत का सफ़र करने के ख्वाहिशमंद तमाम अफराद को सरकारी तौर पर कुवैत ट्रैवलर ऑनलाइन प्लेटफार्म के ज़रिए सात दिन तक मुकामी होटल में क्वारंटाइन की बुकिंग करना होगी। Director general of civil aviation के तर्जुमान ने कहा है कि एयरलाइन को ये यकीनी बनाना होगा कि कुवैत का टिकट बुक करने वक्त मुसाफिर के पास कुवैत पहुँचने पर ज़रूरी क्वारंटाइन होटल की बुकिंग और पीसीआर टेस्ट समेत दीगर सफरी ज़रूरियात भी दस्तयाब हों, यानी कि उनके पास वो मौजूद होनी चाहिए तमाम चीज़ें। उन्होंने मज़ीद कहा कि होटल के बुकिंग नाकाबिल वापसी है, लेकिन मुसाफिर को अपने बजट की बुनियाद पर फाइव, फोर या थ्री स्टार होटलों में से इंतखाब करना होगा। सात दिन तक होटल में क्वारंटाइन के बाद मुसाफिर को इजाफी सात दिन अपने घरों पर क्वारंटाइन में गुजारने की ज़रूरत होगी। उन्होंने बताया कि क्वारंटाइन किए गए अफराद के लिए सेहत की ज़रूरियात मुतल्लिका होटलों की ज़िम्मेदारी होगी। हर एक होटल क्वारंटाइन के लिए मुत्तहिद पूरी मंजिलें तय करेगा और इन्फेक्शन के इम्कानात से बचने के लिए हर मेहमान को बयक वक्त खाना दिया जाएगा। एक और अहम खबर को आप लोगों के साथ शेयर करते चलें कि कुवैत के अदारा जाती क्वारंटाइन फ़ैसले में 35 जो ममालिक हैं उनको शामिल नहीं किया गया, क्योंकि अभी आने वाली जो जुमेरात है उसमें एक और मीटिंग की जाएगी और उसमें ये फ़ैसला लिया जाएगा क्या 21 फरवरी से वाकई में ही 35 जो ममालिक हैं उनके लिए भी परवाज़ों को बहाल किया जाएगा कि नहीं। इस बारे में अभी ये फ़ैसला आना बाकी है, इसलिए अभी उनके ऊपर क्वारंटाइन का फ़ैसला लागू नहीं किया गया है। तो ये थी आज की अहम तरीन अपडेट्स कुवैत की जो आप लोगों के साथ मुकम्मल डिटेल के साथ शेयर की गई हैं। उम्मीद करती हूँ कि आपको पसंद आई होगी। इसी के साथ मिलती हूँ फिर मैं आप सबसे किसी लेटेस्ट अपडेट में। तब तक आप सब अपना बहुत ख्याल रखिएगा। Thank you, खुदा हाफिज़ एंड thanks for watching.